सल्मान खान की मोस्ट पॉपुलर और कॉंट्रवर्शियल शो बिग बॉस सीजन 14 की फिनाले में महस कुछी वक्त बाकी रह गया है जिहां टीवी रेयलिटी शो का विनर आखिरकार कौन बनेगा इस पर सभी की निगाहें टिकी हुई है और जल्द ही बिग बॉस सीजन 14 की विनर का नाम एनाउंस्मेंट करेंगे आज की शाम सल्मान खान वेल जहां एक और सल्मान खान शो के विनर का अनाउंस्मेंट करने वाले हैं आज रात तो वहीं दूसरी ही तरफ देखा जाए तो सोशल मीडिया पर भरपूर प्यार दे रहे हैं अपने कंटेस्टेंट को उनके फैंस वाल इसे बीच टीवी एक्टरस रुबिना दिले की तरफ रुख किया जाए तो रुबिना जो के शो के शुरुआत से लेकर अब तक फैंस के दिलों पर राज कर रही हैं जहां एक और फैंस की चहती हैं रुबिना तो वहीं टीवी सेलेबरिटीज की हाल ही में फिनाले से पहले ही टीवी एक्टरस और बेग बॉस सीजन 13 की एक्स कंटेस्टेंट रह चुकी रुबिना दिले को लेकर एक बड़ा खुलासा कर दिया है अपनी पिरतिकरिया दी है रुबिना दिले को विनर जी हां शो के विनर को लेकर रुश्मी ने ट्विट किया है बीते कुछ द और अपनी पियारी सी दोस्त रुबिना को वेल रुबिना दिले को लेकर रश्मी देसाई ने एक ट्विट किया था भी ते कुछ दिनों पहले ही और लिखा था रुबिना दिले क from the day one till now you have been part of bv14 and it's definitely no easy every week wine gets changed on weekend का वार but you were the only contestant who inside the house from the day one till now what more is possible for trophy hashtag रुबिना दिले को खुल कर सपोर्ट किया है रश्मी ने और रश्मी का ये ट्विट साफतोर पर जाहिर करता है कि रुबिना उनकी फैवरेट है और वह चाती है कि रुबिना शो की विनर बने फिलहाल देखा जाए तो रुबिना दिलेक हिमाचल की वादियों में जम कर इंजॉय कर रही है और सोशल मीडिया पर तस्वीरें और वीडियो शेयर करती हुई नजर आ रही है हमारी इस खास रिपोर्ट में इतना ही तब तक कि लिए आप देखते रहे है नेक्स्ट नाइन न्यूस